नमस्कार, Capital TV का खास शो Maharashtra फाइल्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। संतों के सम्मान में शिंदे उतर गए हैं मैदान में। Maharashtra के पालघर में साल 2020 में दो साधुओं को लोगों ने पीट पीट कर मार डाला था। इस मामले को लेकर Maharashtra की पिछली उद्धव सरकार ने कोई कड़ा एक्शन नहीं लिया। साधुओं की लिंचिंग होती रही और उद्धव सरकार मौन रही। पर अब इस मामले में एक नया मोड़ आया है। Maharashtra में Eknath Shinde की सरकार ने दायर एक हलफनामे में कहा है कि वो CBI की जांच सौंपने के लिए तैयार है और इस पर उन्हें कोई भी आपत्ति नहीं है, जिससे कांग्रेस, एनसीपी और उद्धव गुट काफी ज्यादा परेशान हो गया है। तो CBI की जांच से क्यों परेशान है विपक्ष, आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Eknath Shinde अब CBI जांच की बात कर रहे हैं, पर विपक्ष को मिर्ची क्यों लग रही है?
देखिए, ये तो सामने में दिख रहा है कि जब CBI जांच की किसी मामले की मांग हो रही है, जो Uddhav Thackeray यानी कि महाविकास अघाड़ी की सरकार के समय घटना घटी। घटना घटने के बाद पहले पालघर पुलिस ने इसकी जांच की। जांच में कुछ सामने नहीं आ रहा था, क्योंकि Uddhav Thackeray की सरकार उस समय थी, शरद पवार उनके सबसे बड़े सलाहकार थे, सोनिया गांधी सामने में संकेत दे रही थी कि आपको क्या करना है, क्योंकि ये मामला संतों की हत्या का था, मॉब लिंचिंग का था। अब मॉब लिंचिंग जहां शब्द आता है वहां तो सिर्फ और सिर्फ ये परसेप्शन क्रिएट किया गया 2014 के बाद कि मॉब लिंचिंग सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की होती है। ये परसेप्शन रहा हर जगह पर, जहां दो चार लोगों ने, जैसे झारखंड में दो चोरों की मौत हुई थी, हत्या कर दी गई थी, लोगों ने, भीड़ ने मार दिया था। उस समय चोरों की हत्या में भी देखा गया कि इसका धर्म क्या है, चोरी करके भाग रहे थे, गांव वालों ने पीट पीट कर हत्या कर दी, हंगामा खड़ा कर दिया गया कि मुसलमानों की लिंचिंग हो रही है। बड़े बड़े लोग सामने आ गए, यहाँ तक कि बॉलीवुड में भी लोग सामने आ गए थे मॉब लिंचिंग के नाम पर। लिंचिंग इतना बड़ा शब्द हो गया जिसके बारे में पहले लोगों को पता भी नहीं था कि लिंचिंग होता क्या है। 2014 के बाद इन लोगों ने मॉब लिंचिंग जैसा शब्द गढ़ा और जिसमें ये परसेप्शन क्रिएट किया गया कि सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की मॉब लिंचिंग हो सकती है। Uddhav Thackeray की सरकार थी और संतों के साथ मतलब बर्बरिक व्यवहार किया गया, बर्बरतापूर्ण व्यवहार किया गया। ऐसे समय में वहां पर जांच जब लोकल पुलिस ने किया, लोकल पुलिस को रोका गया।
कि भाई ये सच्चाई सामने नहीं आनी चाहिए कि कैसे कैसे क्या हुआ है। फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप इन लोगों ने पूरे मामले में लीपा पोती के लिए किस तरह से लीपा पोती की जाती है, उसके बाद सीआईडी की टीम वहां पहुंची, यानी कि लोकल पुलिस जो है वो सीआईडी की टीम भी Maharashtra पुलिस के अंतर्गत आती है। तो सीआईडी की टीम ने जांच शुरू किया। फिर भी जब कोई भी किसी तरह की इस तरह के आपराधिक घटना होती है तो सामने वाला का सम्मान किया जाता है कि जो मांग कर रहे हैं उसमें कम से कम आप सहयोग करें।
जी।
जब पूरा संत समाज इस बात के लिए तैयार है कि ये जो हत्या हुई है, मॉब लिंचिंग हुई है, उसकी जांच CBI से कराई जानी चाहिए, तो Uddhav Thackeray की सरकार 2020 से 2022 तक जब जून में सरकार बनी भारतीय जनता पार्टी और शिंदे की, उस समय तक दो साल तक सोई हुई क्यों रही?
बिल्कुल।
क्यों इस पूरे तथ्य को छुपाना चाहती थी कि इस हत्या में कौन से इन्फॉर्मर थे, किसने कैसी भूमिका निभाई, ये क्या प्लानिंग थी, ये संत जो Maharashtra से गुजरात जा रहे थे उनके बीच में हत्या क्यों कर दी गई, और क्या सही मायने में लोगों को जो भ्रम पैदा किया गया था कि ये बच्चा चोर वाली थ्योरी जो गढ़ी गई कि चाइल्ड किडनैपिंग हो रही है, बच्चे को किडनैप किया जा रहा है, तो उस गड़बड़ी और डर की वजह से जो भय फैलाया जा रहा था वो सही कारण है या फिर कारण कुछ और है? कारण टारगेट किया गया था, उन लोगों को टारगेट किया गया था, किन लोगों ने इसमें बड़ी भूमिका निभाई, लोकल लीडरशिप का क्या, की क्या भूमिका थी, एनसीपी के नेता क्या कर रहे थे, कांग्रेस की क्या भूमिका थी, ये सारा कम से कम सच्चाई सामने आनी चाहिए।
जी।
लेकिन आपने छुपाए रखा, आपने सीआईडी के माध्यम से इसकी जांच करवाई, जैसे सुशांत सिंह राजपूत के मामले में हुई। सुशांत सिंह राजपूत का मामला इतना ज़्यादा बड़ा, इसलिए इन लोगों को सौंपनी पड़ी CBI को।
जी।
लेकिन फिर भी हर मामले को जिन लोगों के हवाले होना चाहिए वो करने के बजाय आपने उसको लीपापोती करने की कोशिश की। अब जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा है, CBI जांच की मांग करने वाले लोग हैं, तो सरकार का जो स्टैंड है ये बताता है कि CBI जांच से क्यों तकलीफ होनी चाहिए।
जी, बिल्कुल।
शिंदे सरकार ने साफ तौर पर कह दिया कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है, CBI की जांच होनी चाहिए, जो भी गलत किया है, अगर भारतीय जनता पार्टी के नेता इसमें शामिल है तो उसको भी सजा मिलनी चाहिए, अगर शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस का शामिल है उसको भी मिलनी चाहिए सजा।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
उस समय की सारी कॉन्स्पिरेसी सामने आनी चाहिए, क्योंकि एक वर्ग जो संत समाज है वो इंतजार कर रहा है कि इसमें सच्चाई सामने आए, उन्हें जस्टिस मिले। अब न्याय मिलने के लिए जो उम्मीद है उस उम्मीद को तो बरकरार रखेंगे।
जी।
अगर सबक नहीं दिखाई जाएगी, सबक नहीं दे दी जाएगी, तो ऐसे में क्या होगा? जो अभी हर जगह पर, छत्तीसगढ़ में ऐसा ही हुआ, छत्तीसगढ़ में भी कांग्रेस की सरकार है और उस पर भी एक्शन लिया जाना चाहिए कि जहां पर बच्चा चोरी का एक बहाना बनाया जाता है, और साधु संतों को जिस तरीके से पिटाई की जा रही है, हत्या की जा रही है, तो संत समाज जो डरा हुआ महसूस करने लगेगा, उनको भी तो उम्मीद होनी चाहिए कि हमें न्याय मिले।
जी।
तो इसलिए भाजपा शिंदे की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हरी झंडी दिखा दी, मुझे कोई समस्या नहीं है, हम लोग पूरी तरह से सहयोग करने के लिए तैयार हैं। CBI को जो भी दस्तावेज चाहिए, सबूत चाहिए, लोकल टीम की, लोकल पुलिस की या सीआईडी की फाइंडिंग्स चाहिए, वो सारा अवेलेबल कराएंगे, आप इसकी CBI से जांच करवाएं।
जी।
लेकिन जैसे ही सरकार ने ये बात कही, प्रतिक्रियाएं देखिए, कांग्रेस की तरफ से बोला जाने लगा कि सरकार है जो अपने ही गृह मंत्रालय, अपनी ही पुलिस के ऊपर विश्वास नहीं कर रही है, तो क्या ये मान लिया जाए कि लोकल पुलिस, लोकल सरकार इतना सक्षम है तो फिर कोई और एजेंसी की जरूरत ही नहीं है।
बिल्कुल।
अगर किसी लोकल कोर्ट में मामला चल रहा है और उसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाता है, तो क्या सरकार को लोकल कोर्ट पे भरोसा नहीं है? ये जुडिशरी सिस्टम जो बनाया गया है, लोकल कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक, उसी तरीके से पुलिस व्यवस्था है, इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है कि हर जो एजेंसी है उसकी अपनी भूमिका होती है, उसके अपनी सक्षमता होती है कि कहाँ कहाँ तक किसका विस्तार हो सकता है। नहीं तो फिर एक ही एजेंसी की ज़रूरत थी।
जी।
जब लोकल पुलिस होती है या सीआईडी की टीम होती है हर स्टेट में, तो फिर CBI जैसे एजेंसी की ज़रूरत ही क्या है? एनआईए को क्यों बनाया गया कि एक टेररिज्म के मामले में एनआईए की एंट्री होगी, एनआईए की भी मांग की गई है।
इसका मतलब तो ये है कि ये निष्पक्ष जांच से डर रहे हैं।
बिल्कुल डर रहे हैं, यही बौखलाहट है, क्योंकि पहले ही सवाल उठाना शुरू कर दिया कि अपनी सरकार के ऊपर, अपनी पुलिस के ऊपर भरोसा नहीं है। ये पहला सवाल का मतलब यही है कि इन लोगों को लगने लगा है कि CBI जांच से बहुत कुछ सामने आने वाला है।
जी, पिछली सरकार में, महाविकास अघाड़ी की सरकार में तो कोई न्याय नजर नहीं आया। अब Eknath Shinde बात कर रहे हैं, क्या उम्मीद जताई जा सकती है?
देखिए, अब तो पूरी उम्मीद है, इस बात की उम्मीद है कि ये जो साजिश थी ये हिंदुओं के खिलाफ साजिश थी, हिंदुत्व के खिलाफ साजिश थी, और उस साजिश में ये जो मुखौटा पहने हुए बैठे थे Uddhav Thackeray, शरद पवार और सोनिया गांधी की पूरी टीम जो वहाँ पर काम कर रही है, ये जो अपने आप को सेकुलर कहते हैं, इनके सेकुलरिज्म के पीछे का एजेंडा यही होता है कि एंटी हिंदू बने रहो, सेकुलर कहलाओगे।
बिल्कुल।
यानी कि सेकुलरिज्म का मतलब कभी भी इनका ये नहीं होता है कि वो लोग सबको समान तरीके से माने।
जी।
ये अफर्मेटिव एक्शन की बात नहीं होती है, सकारात्मक कार्रवाई नहीं होगी। ये एक्शन जो होए वो एंटी हिंदू होना चाहिए, प्रो मुस्लिम होना चाहिए और इसी एजेंडे को आगे बढ़ाओ, इसी को सेकुलरिज्म कहते हैं, एंटी हिंदू प्रो मुस्लिम। और इनका जो पूरा एजेंडा है और ऊपर से जो मुखौटा बनाए रहते हैं कि हम तो सेकुलर हैं, सेकुलर हैं, और उसी जमात में जो अभी Uddhav Thackeray शामिल हो गए हैं, वो महाविकास अघाड़ी की सरकार का जो पूरा एंटी हिंदू एजेंडा रहा है और Uddhav Thackeray के साथ और Uddhav Thackeray से मुख्यमंत्री रहते हुए जो करवाया गया है, पवार और सोनिया के गैंग ने करवाया है, वो सारा पर्दाफाश होगा।
जी।
CBI जांच से धीरे-धीरे मामले सामने आएंगे।
जी।
वो लिंक सिर्फ पालघर तक नहीं है, पालघर तो वहां के से जांच की शुरुआत होगी, उसके बाद यह पता चलेगा कि ये पूरा नेटवर्क नेक्सस कहां जाके जुड़ता है और ये लोग कैसे संतों को टारगेट किए हुए थे, ये क्यों डर खौफ का माहौल तैयार करना चाहते थे कि कहीं भी भगवा पहने दिखोगे, भगवा पहने दिखोगे, भगवा का प्रचार करते दिखोगे तो मार दिए जाओगे।
जी। तो मार दिए जाओ।
और यही कॉन्स्पिरेसी जो चल रही थी, क्योंकि इन लोगों को लगता है कि जहां भगवा दिखा वहां भारतीय जनता पार्टी दिख गई, तो ये पूरे भगवे के खिलाफ जो कॉन्स्पिरेसी है वो CBI जांच से सामने आएगी कि इसका लिंक कहां कहां से जुड़ा है और ऐसा क्यों किया जा रहा था।
जी।
क्योंकि देखिए, टेररिज्म यानी कि आतंकवाद का जो डिफिनीशन दिया जाता है वो इसी तरह का दिया जाता है कि जो भी एक्ट, जो भी काम, जो भी कार्रवाई भय पैदा करने के लिए किया जाता है कि जिसके एक काम से दूसरे हजारों लाखों लोग भयभीत हो जाएं और उससे डरे, कोई भी ऐसे एक्ट इसी तरह के किए जाते हैं, तो ये आतंकवाद है।
जी।
ये एजेंडा आतंकवादी की तरह है कि आप एक को टारगेट करो और लाखों को डरा दो कि वो ऐसा कर ही ना सके। तो उस पूरी कॉन्स्पिरेसी को सामने आना चाहिए और इसके लिए CBI की टीम अब पालघर से शुरू करेगी और पूरे Maharashtra में जो इन लोगों का एंटी हिंदू एक्टिविटी चल रहा था उसके नेक्सस को खोद कर निकालेगी। और यही वजह है कि पूरी की पूरी टीम इनकी जो है, अघाड़ी की टीम, चाहे पवार की टीम हो, सोनिया गांधी की टीम हो या फिर Uddhav Thackeray के बचे हुए लोग हों, ये सब इसी बात से डरे हुए हैं कि अब इनका पूरा एजेंडा सामने आने वाला है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो इस मामले की जांच होनी चाहिए और सच्चाई सामने आनी चाहिए। साधुओं ने भी CBI और एनआईए जांच की गुहार लगाई थी और अब पालघर जिले में 2020 में साधुओं की पीट पीट कर हुई हत्या की जांच शिंदे सरकार CBI को सौंपने को तैयार है, जिससे विपक्ष को मिर्ची लग रही है। CBI जांच पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर से Maharashtra से जुड़ी बड़ी खबर के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।